नमस्कार, मैं हूं शुभे और आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar में आए दिन नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav की तरफ से bihar सरकार और साथ ही साथ bihar के कर्ता धर्ता यानी कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को लेकर कई सारे सवाल खड़े किए जाते हैं। उनके मुद्दों पर, उनकी रीति नीति पर, उनके मंत्रियों पर भी कई तरह के आरोप लगाए जाते हैं। आपको बता दें कि bihar में जैसे ही मंत्रिमंडल का विस्तार हुआ उसके बाद से एक रिपोर्ट सामने आई जिसमें आधे जो मंत्री हैं उन पर कई सारे गंभीर आरोप थे। फिर क्या था, bihar की सियासत में इसको लेकर लगातार चर्चा होने लगी, विपक्ष की ओर से कई सारी बातें कही जाने लगी और अभी तक इसको लेकर कहा जा रहा है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को इन तमाम मंत्रियों पर कार्रवाई करनी चाहिए, उनकी जांच की जानी चाहिए कि आखिर कौन से आपराधिक मामलों में उनके खिलाफ दर्ज है मामले और साथ ही साथ क्यों वो इस तरह के आपराधिक मामलों में लिप्त होते हुए भी मंत्री बनाए गए हैं। अब ऐसे में नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav bihar के हर छोटे बड़े मुद्दे को उठाते तो नजर आते ही हैं, लेकिन अब मंत्रियों को लेकर भी उन्होंने सवाल करना लगातार शुरू कर दिया है। एक तरफ जहां मुकेश सहनी की बात की जाए तो हाल ही में उनके एक सरकारी कार्यक्रम में जैसे ही उनके भाई पहुंचे वहां उद्घाटन किया, इसको लेकर भी विपक्ष की ओर से सदन में खूब हंगामा किया गया। साथ ही साथ कई सारे सवाल किए गए, उनकी बर्खास्तगी को लेकर मांग की गई, लेकिन इन सब के बीच अब नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav ने एक बार फिर से bihar सरकार की सच्चाई दिखाते हुए एक ट्वीट किया है और ये कह दिया है कि जिस सरकार में चौंसठ फीसदी मंत्री पूरी तरीके से आपराधिक मामलों में लिप्त हों, जिनके खिलाफ कार्रवाई की जा रही हो, वैसे मंत्री बनाए जाते हैं। और अगर रोजगार की बात आती है, अगर शिक्षकों की बात आती है, अगर bihar में बढ़ते हुए अपराध की बात आती है, तो इस पर bihar सरकार कुछ भी नहीं करती। इतने सारे बेरोजगार bihar में हैं। इसके अलावा Tejashwi Yadav ने और क्या कुछ लिखा है, पहले देखिए। Bihar सरकार के चौंसठ फीसदी मंत्री गंभीर आपराधिक मामलों में लिप्त हैं। मंत्रियों पर भ्रष्टाचार, बलात्कार, हत्या, शराब तस्करी इत्यादि के गंभीर मामले दर्ज हैं। शराबबंदी के नाम पर प्रदेश में बीस हजार करोड़ की अवैध समानांतर अर्थव्यवस्था चल रही है। bihar के करोड़ों युवा बेरोजगार हैं। तो आपको बता दें कि विपक्ष की ओर से लगातार अलग-अलग मुद्दों को लेकर आवाज उठाई जा रही है। अब ऐसे में शराबबंदी और साथ ही साथ समानांतर अर्थव्यवस्था को लेकर भी Tejashwi Yadav ने सवाल किए हैं। आपको बता दें कि bihar में बढ़ते हुए बेरोजगारी को लेकर हमेशा नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav अपनी आवाज बुलंद करते हैं, युवाओं को लेकर कई सारी बातें कहते हैं और साथ ही साथ bihar में बढ़ते हुए अपराध को लेकर भी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को घेरते नजर आते हैं। हालांकि उनके इन तमाम बातों का जवाब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी सदन में देते हैं, लेकिन इन सब के बीच उनकी तरफ से कई सारी कोशिशें की जा रही है, प्रयास किए जा रहे हैं कि ये तमाम समस्याओं का समाधान किया जा सके। लेकिन कहीं ना कहीं जिस तरीके से bihar में आपराधिक मामले सामने आ रहे हैं और बेरोजगारी सामने आ रही है, ऐसे में ये पूरी तरीके से bihar सरकार की पूरी नीति रीति को विफल होती साबित करती है। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसे ही अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।